नमस्कार आदाब सस्तिरेकाल दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल गजिन रेजुके संट पॉइंट पर दोस्तों इस से पहले जो हमने वीडियो बनाई थी यह उत्राखंड का जो गुरूप C का मौक टेस्ट है दोस्तों उसके लिए हमने यह वीडियो बनाई थी और दोस्तों बड़े दुख के साथ मुझे बताना पड़ता है कि आपके जो यह मैं आपके लिए जो इतनी मेहनत करता हूँ आपको जो रेस्पोंस है बिल्कुल भी यह रेस्पोंस बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है ठीक है तो आप हमारी वीडियो को दोस्तों श को सन है जो हमने पहले जो वीडियो थी उसमें डिसकस कर लिए थे और यह जो 50 कुस्स है न दोस्तों वहामीं इस वीडियो में डिसकस करने वाइए तो चलिए Question 50 से स्टार्ट करते हैं कि दोस्तों आप comment box में जरूर बताएगा कि यदि कोई answer आपको गलत लगता है आप होता है, दूसरी बात वैसे मैं पूरी आसा करता हूँ आप को प्रॉवाइड करा हूँगा और दोस्तो यह है जो मैं आपके सामने स्धीर चल रहा हूं इसमें आपका यह वाद़ा है कि दोस्तों आप इससे जान पाएंगे किस परकार के question आते हैं और किस परकार की जो सिलेवश है वो कहां से question पूछा जाता है और आप अपने score भी विता सकते हैं क्योंकि मैंने इन 4 बिकल्पों के बाद दोस्तों इसका answer दिया तो सबसे पहले आपको क्या करना है आप पहले good try कीजिए ठीक है आप copy में लिखते जाएगा इसका answer यह इसका answer यह बाद में आप check करिजीगा तो चली question है नंबर 50 है दोस्तो जापान की संसरत को क्या कहा जाता है diet कहा जाता है डेल कहा जाता है यूवान कहा जाता है सोरा कहा जाता है तो इसका answer आप सभी जानते है बहुत पुराना question और कई सारी परिक्षाओं में दोस्तो पूछा जाता है इसका answer दोस्तो question number A question number A इसका बिरकुल है यहाँ पर right answer है या निकि diet कहा जाता दोस्तो question number question number 2 है दोस्तो question number 1 क्या बने राष्टपती द्वारा राज्य सभा के लिए कितने सदस्य नामित किये जाते हैं जो राष्टपती होता दोस्तो वो राज्य सभा के लिए कितने सदस्य नामित करता है 2, 12 या 15 कितने करता है दोस्तो आप सभी comment करके जरूर बताईगा और कई बार यह दोस्तो प्रस्टन पूछा गया है तो इसका जो right answer दोस्तो आप सदस्य नामित करता है राष्टपती कितने करता है दोस्तो बारे करता है और जो लोगसभा के लिए करता है कितने करता है दो करता है लोगसभा के लिए दोस्तो दो करता है और वो कोन होते हैं दोस्तो एंगलो इंडियन होते हैं हरीदवार में हैं, कानपूर में हैं, लखनव में हैं, ठीक है, या उद्धम सिंग नगर है, तो भारती गन्ना रिसर्च संस्थान पूछा गया है, तो option number 20 का right answer है कानपूर में है, कहां पर है दोस्तों, कानपूर में, next question 53 है, निमलिखित में से छेत फल की दरश्टी से उत्र इजी question था, option number A, रूदर प्रियाग दोस्तों, छेतरपल के दरश्टी से सबसे छोटा जिला है, और सबसे बड़ा जिला कोंसा दोस्तों, उत्तर का सी, question number 54 है दोस्तों, डंडेली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां परिस्तित है, डंडेली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क यहां परिस्तित है, उत्राखंड में, करनाटक में, उत्तर प्रदेश में, इन में से कोई नहीं, तो राइट आंसर दोस्तों, जानते हैं, इसका राइट आंसर है, option number B, करनाटक यहां पर विल्कुल इसका राइट आंसर है, question number 55 है, हाप नेलसन सब्द किस खेल से संबंदी next 56 question है, दोस्तों, राइडर कप किस से संबंदी है, बैडमिंटन से, होकी से, गॉल्प से या टेनिस से, राइडर कप किस से संबंदी से, तो दोस्तों, जितने भी कप होते हैं, खेल के छेतर में, उनसे एक नहीं प्रसंद पूछा जाता है, जितनी भी ट्रॉफिया होती है आई-सी-सी का जो 20 वैलकफ है, वो कहांपर होगा? और जो अन्य, प्रतियोगिता है, होती है, केल से, रियलेटिट ही, और जो, ओलंपिक है, वो कहांपर होगा? सीच कालीन कहाँपर होगा? तो इस परकार के нравится आपको जरूर तयार कने है, आपकी परिक्सों में दोस् गया था जो उत्तर प्रदिस का जोनपूर सहर है दोस्तों ठीक है ये किसके द्वारा बसाए गया था तो अकबर जलालुदीन फिरोज दुगला इनमें से कोई नहीं राइट ऑंसर दोस्तों फिरोज टुगला किसका वर्कुल राइट अंसर है कोसे नवर फिर्टी यह दोस्तों ओप्सन Via साएंटर के द्वारा बूस्तो इस परकार के जो कोश्य नter जासे सेव का उतपादन कहां पर होता है के लिग का उatका सबसारिदे कहां उता है सबसे बहुत पर नहीं को आपके सामें इसारों को याधकरना एक नेक अब करने और को मिलिगा यहां पर पुछा गया के ले ठीक है तो right answer आप से जानते option number A इसका विरकुल right answer तमिलाड़ु दोस्तों विरकुल इसका सही answer है next question 60 है बहुत important है दोस्तों very very important है सेबी小心 सेबि कर नाम न में दोस्तो बहुत सारी परिक्षवाJA पूछा गये सबसे पहले परिकुhon सबसे पहले आपको सेबिया सेबी क्या होती है सेबी जो मारकेट एक्सचेंज होती है ठीक है उनको नियंतरी एक तृप्सन नमबर टैंटर Fast B है Security of Exchange Board of India, C is Saving of Expenditure Board of India, इनमें से कोई नहीं, right answer जान लेते हैं दोस्तो, option number B, Security and Exchange Board of India, विरकुल इसका right answer है, और इसका मुख्यल है कहां पर है दोस्तो, दिल्ली में, माप कीजिए को मुंबई में इसका मुख्यल है, question number दोस्तो, originating का है by R की माँ की सास की एक मातर पुत्री है, तता Q की पतनी है, Q R से संबंदित है, तो आपको बताना है, चाचा, भतीजा, पती है, पिता है, बहुत ही question दोस्तो, मैं इसको यहां पर आपको सामने डिसकस नहीं करूँगा, उमीद करता हूँ, आपने इसका अंसर लगा दिया होगा, ठीक है, आंसर जान लेते हैं, बस इसका राइट अंसर है, दोस्तो, option number A, इसका बिर्कुल चाचा, राइट अंसर है, question number 62 है, दोस्तो, निर्देश, दिये गए बिकल्प में से संबंदित का चैन करना अपना, जैसे कि मेरा थन में क्या होता है, दोस्तो, दोड़ते हैं, वैसे सीत निंद्रा में क्या होता है, दोस्तो, निंद्रा, ठंड, चलना, सहना, तो आपसे भी जानते हैं, निंद्रा बिर्कुल इसका राइट अंसर है, question number 63 है, निर्देश दिये गए सब्दों को एक सार्था का नुकरम में व्यवस्थित करना है, ठीक है, सबसे पहले कौन सा आएगा, सबसे पहले कौन सा, तो पहले जैसे एस्या है, प्रत्थभी, आकास गंगा, सोर मंडल, या भारत, तो सबसे पहले दोस्तों, आपसे भी जानते है, सबसे पहले क्या है, यह हमें बताना, तो पांच, चार, तीन, दो, एक, पांच, दो, चार, तीन, एक, सबसे पहले, ठीक है, तो राइट अंसर पांच, तो सबसे पहले भारत, ठीक है, परित्वी सोर मंडल तो इसका आंसर दोस्तों आप मुझे कमेट बॉक्स में जरूर बताईगा इसका सही आंसर क्या हो सकता है ठीक है नेक्स्ट कुर्शन है दोस्तों चार भाईयों की ओसत उमर 20 साल है अगर एक को जोड़ते हैं तो उनके पिता की ओसत बरदी चार साल बरदी हो जाती है तो दो साल पिता की ओमर क्या होगी 12 साल 42 साल ओमर एज का कुस्टन रेजिनिंग का लगा दिया होगा आपने राइट आंसर जान लेते हैं B यानि के 42 साल बिर्कूर राइट आंसर है यह भी कोशन दोस्तों रेजिनिंग का एक ब्यक्ति की बर्त्वान उम्र उसकी मा की उम्र का 2.5 बे है यानि कि 2 बटा 5 है 8 साल बाद बेहां अपनी मा की उमर के 1 आधा हो जाएगा यानि कि हाप हो जाए आधा हो जाएगा बरत्मान में मा की उमर बताने में रिजिनिंग का कुछन है डिसकस नहीं करूंगा यहाँ पर आप लगा देंगे इसका अंसर जान लेते हैं नंबर सी एक बार दिखा देता हूं आपको फीन पर जिससे कि आपको करने में आसानी हो जाए ठीक है पढ़ लिजी एक बार क्योंकि आप ट्राइ करेंगे तो टाइम लेगेगा न यह भी रिजिनिंग का कुछन है दोस्तों तीन लड़कों की उससत उमर 25 वरसा और उनकी उम पात तीन पात साथ है इनमें सबसे चोटे लड़के की उमर आपको बतानी है बाइस साल है ठीक है 42ए 30 पंध्र है ओसत जो 25 होना चाहिए उनका सबसे हमें चोटे लड़के की उमर बतानी है तो आपको क्या करना इस प्रीकार के कौश्छन में दोस्तों कैसे आप आनसा लग चलिए राइट अंसर इसका लगा लीजिए और रिजिनिंग का कोशन दोस्तों इसको बिल्कुल हम लगाएंगे नहीं वसमा आपके सामने स्कीन पर इसको चला रहा हूं राइट आंसर उम्मीद करता हूं आपने लगा दिया होगा आप सब देख रहे होंगे एक हर जो ए है उ रितेस बाय छोड से बारवा बाय छोड से दोस्तों वारवा है सुधीर जो दाय छोड से 22 वा है रितेस से दाय का छोता है तो पंक्ति में कुल कितने बच्चे हमें यह बताना है तो 37, 25, 45, 31 ठीक है यह कोशन भी रिजिनिंग का इसको भी मैं डिसकस नहीं करूंगा से तीथी होगी एक बार गोर मैं रिपीट कर देता हूं यदि महा की पांच भी तीथी मंगलवार है तो महा के तीसरे सुकुरवार के दिन तीन दिन वाद कौन से तीथी होगी 19, 20, 19, 22, 25 ठीक है राइट आंसर है उप्सन नमबर ए रिजिनिंग का कोशन है रिजिनिंग का दोस्तों मैं यहां पर डिसकस नहीं करूंगा आपके सामने आप बताएं आपको रिक दिस्थान बनना एक चान नो सोले पच्छिस एजी कोशन आप समझ गया होंगा है कि क्यूब बन के चल रहा है ठीक है राइट आंसर 36 हो गया होगा उप्सन बसी आप सभी जान गया अमेरिका के राष्टपती डोनल्ड ट्रम्प ने किस थे थी को जेरुसलम को इस्राइल की राजदानी के रूप में माने था 6 जनवरी 2018, 6 नवंबर 2017, 6 अक्टूबर 2017, 6 दिसंबर 2017 तो दोस्तों जो इंटरनेशनल करेंट अफेर है ठीक है राष्टे अंतराष्टे जो करें अथक बहा भी कहा जाता है जो बढ़ होते हैं आप सभी जानते हैं चारवन ब्रामबन, छट्रिय, बैश्य, शूद, राइट आंसर दोस्तों, उप्सन नम्बर सी, बैश्य हैं पर विल्कुल राइट आंसर है, कुश्चन नम्र 73 है, निमन में कौन सी यूगम समेलित नहीं हैं गलत नाम बताना, दा बर्निंग फॉरेस्ट नंदनी सुन्दर ने लिखी है, वन इंडियन गर्ल चेहतन भगत ने, जिन्ना ओफ़न केम टू आवर हाउस के रण दोसी ने, आई लैंड आफ लास्ट गर्ल कुनाल बसू ने लिखी है, तो हमें सही सुमेलित नहीं बतान है, ठीक है, तो 73 का राइट आंसर दोस्तों, ऑप्सन नंबर डी है, 74 है, दोस्तों सेहर साहा का उत्तरदारी, जो हिस्ट्री का कुश्चन दोस्तों, सेहर साहा का जो उत्तर अदिकारी कौन था, शुजात खां, इसलाम खां, फिरोशा, मुहम्मद, शाह, आदिल, राइट जान लेते हैं, दोस्तों, ऑप्सन नंबर भी, इसलाम साहा विर्कुलिस का राइट आंसर है, 75 कोश्चन, इस्ट इंडिया कंपनी के प्रारंबिक दोर में बैस्टन प्रेजिडेंटी कहां परती, शूरत सतारा बोंबे या पनजी, राइट आंसर जान लेते हैं, दोस्तों उप्सन नंबर इस, शूरत बिर्कुलिस का राइट आंसर है, 76 कोश्चन दोस्तों, बारत की सबसे लंबी नदी, दोस्तों, एक होता सबसे लंबी नदी, एक होता सबसे चोड़ी नदी, तो ये confusion बरा कोश्चन होता है, इसलिए परिक्सम बार बार पूछा जाता है, और ब 77 कोश्चन भारत की दक्षण परवस्रेणी कौन सी, नेलगरी, अन्ना मलाई, और काडम, और नन्ना मलाई, राइट आंसर दोस्तों, दक्षण परवस्रेणी बता रहा है, ठीक है तो, ओप्सन नंबर सी, काडम, इसका विर्कुलियां पर राइट आंसर है, ये हैं आपके जोग्राफी से कोश्चन था दोस्तो, 78 कोश्चन दोस्तों, ये बहुत प्रसंद जो कन्फूजन बरा कोश्चन हो रहता है, बच्चे पाकिस्तान लगा जा, इसको लगा के आ जाते हैं जल दी से, क्योंकि इसका जो नाम है दोस्तों, पाक, जल, डमरू, डमरू, मध्य, कि इसके मद्देश भारत और पाकिस्तान, भारत और बंगलादेश, भारत और शेलंका, भारत और माल्दीप, राइट आंसर दोस्तों बता दीजी, उमीद करता हूं अपने इसका राइट आंसर लगा दिया होगा, राइट आंसर दोस्तों, भारत और शेलंका है, और बच्च अंतर भारत में परतंबार संसद्य सच्चिब का पद किस बर सरजित किया गया दोस्तों ध्यान से नोट किजिए कि क्या पूछा जा रहा है संसद्य सच्चिब के पद की बात कर रहा है सब्सक्राइब कर रहा है इसलिए दोस्तों मैं जल्दी जल्दी स्पीड में बोल रहा हूं 80 बना दोस्तों प्रतेक सब्द में प्रतेक अक्सर का केवल एक बार प्रोग करते हो अक्सर यू टीवी से कितने अक्सर बना जा सकते हैं तो उमीद करता हूं आप इसका राइट आंसर लगा देंगे ठीक है इसको आप ट्यूब भी लिख सकते हैं इसको आप क्या लिख सकत तो में से बिसम सब चुनना आपको जील कुवा महासागा टैंक तो आप सभी जान रहोंगे बिर्कुली जी कुस्टन टैंक बिर्कुली यहां पर राइट अंसर है राष्टे खेल दिवस आप सभी जानते हैं कम बनाया जाता है तो 29 अगस्त 14 नमंबर 29 सितंबर 29 जुलाई तो virus कहा जाता है जो जानबोच कर किसी के mail को या किसी के computer को hack किया जाता है दोस्तों उसको virus कहा जाता है सार्चुन जन्ट, चैट, सॉप्ट्वेर, इमेल, बायरस दोस्तों यह सभी जो प्रस्टन आप सभी देखने का मतलब आपका केबल ओचिते मेरा इसलिए है केबल मैं आप तक एक मैसेज एक संदेश यह देना चाहता हूँ कि दोस्तों इससे आपको यह पता चलेगा कि computer के question भी इसमें पूछे जा रहे हैं history के question भी पूछे जा रहे हैं और जो geography के question भी इसमें पूछे जा रहे हैं और जो आपके 40 question है वो तो मैंने आपको पहले सी बता दिया मैं अपनी हर वीडियो में दिसकस करता हूँ कि वो उत्राखंड special के question है ठीक है जो आपको विल्कुल भी इगनोर नहीं करने है तो मैं तो केवल अपनी वीडियो के माध्यम से दोस्तों यह संदेश आपको देना चाहरा हूँ कि इस परकार की question जो दोस्तों आपके परिक्सा में आते हैं और आप जरूरी नहीं के दोस्तों मेरे ही चैनल से आप पढ़ सकते हैं यह आप किसी भी चैनल पर जाकर यह सारी चीज़े या किसी भी बुक से पढ़ सकते हैं question number 85 दोस्तों हम यहां पर लेंगे रिजिनी का question है दोस्तों निम्ले के संचेप रूपे में कुन सा संबाने रूप से एबांचे जंक इमेल का बढ़न क्रैम ड्रा जैम इस्पाम सब राइट आंसर जानते हैं इस्पैम जो विरकुल इसका राइट आंसर है बिस्प होमोपैथी दिवस किस्तिथी को बना जाता आठ अपरेल नो अपरेल दस अपरेल ग्यार अपरेल तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको यह प्रसंद पता होगा नहीं पता होगा तो चली जान लेते हैं इसका राइट आंसर क्या है किस देश में मोटापर पर नियंतरा पाने है तो 6 अपरोल 2008 को सुगर टैक्स लागू किया गया है तो वह कून सा देश है हमें यह बताने युनाइट गिंग्डम बहुत इंपोर्टेंट को सन दोस्तों अस्टेलिया न्यूजिलेंड दक्षन अपरेका ठीक है चली कोई बा इंपोर्टेंट प्रस्न दोस्तों इस परकार के जो अजीब प्रस्म होते हैं यह परिक्साओं में पूछ लियता है एक बार में पुन्हें स्कूशन को रिपीट कर देता हूं वैसे इस का अंसर मुझे भी नहीं पता था लेकिन इस वीडियो के माधियम से आपके माधियम स दोस्तों देने को तो मैं इसकी PDF आपको डारैक दे सकता था ठीक है ऐसा कुछ नहीं लेकिन जो मैं साथ में भी आख्या करता हूँ एक प्रस्ट के साथ साथ मैं उसके जो मोश्ट को लेकर या जो भी अधनिया तक है दोस्तों मैं वीडियो में अपनी बताता हूँ तो इसलिए वीडियो देखना आपके लिए बहुत जरूरी है तो 88 का राइट आंसर दोस्तों जान ले दोस्तों का नाम रख दया रहा है भारतिय सिक्षा मंत्राले क्या तो नमर 8 9 दोस्तों निमली कितमे से किस्टेको राष्ट चमुंदरी दिवस आप सब जान रहे हों कि जो दिवस होते हैं को आप दिवस को भी नहीं कर सकते दोर तो क्योंकि इस ही जो हमारी यह स्रीज है दोस्तों इसी जो सो नंबर का यह पेपर है दोस्तों इस मोग टेस्ट में कम से कम तीन दिवस आप से पूछ लिए तो जैसे कि अभी पूछा गया था खेल दिवस पूछा गया था आपको 19 अगस्त ठीक है और आप से होमोपैथी दिवस पूछा गया था और प्रश्न नमबर 90 है दोस्तों संतोष्ट आपी 2008 की बिजेता टीम कोने मुंबई केरल गुजराद पस्चिम बंगाल तो ऐसा नहीं है दोस्तों को बिलकुल आपके करंट के को सम्पोचर पोचगा एक-दो साल पुरान जो करंट होती है उससे भी दोस्तों आपके यह प्रस्चिम पूछ सकता है Meter तो यह जो आंसर दोस्तों या चैक कर लिजिए मुंबई केरल गुजराथ ठीक है चलिए राइट आंसर दोस्तों जान लेते हैं इसका राइट आंसर ऑप्सन नम्बी नाइन्टीवन को सन दोस्तों गंगोत्री किस राष्ट्री राजमार्क पर इस तो बहुत पार दोस्तों 108 119 दोस्तों दिल्ली टू पोड़ी राष्टे राजमार्क है 92 को सन दोस्तों राज्य का सबसे लंबा राष्टे राजमार्क आपको बताना उत्राखंड का अठामन बहात्तर चौहत्तर या 108 तो आप सब जानते हैं कि अठामन जो है वो सबसे बड़ा है कि नाइंटी थे कोस्तों दोस्तों इंगलाइन की मुद्रा क्या यह आपको बताना है पाौंड डवरा यूरो इन में से कोई नहीं आप सब जानते हैं और इजी कोस्तन है पूर्ज्च नंबर ए पांड इसका ब्रुकुल राइट आंसर है 94 question दोस्तों सूर्य कुंड कहां पर इस्तित है बहुत बार दोस्तों यह प्रस्टों रिबीट हो चुगा मैंने कई सब कई बार डिसकस कर लिया यह मनोत्री हरिद्वान नेनिताल उद्धम सिंगनेगर ठीक है उद्धम सिंगनेगर को दोस्तों रूदपूर के नाम से भी जान यह को पोलो खेलते हुए किसकी मृत्तू हुई ती यह आपके लिए हमबर कुर्शन है आपको कमेंट बोक्स में जवाब जरूर देना है तो 95 का राइट आंसर और नुमबर यहां पर राइट आंसर है 96 question दोस्तों करनाटक केसरी उपादी किसे दी गई है आर आर दिवाक कर केसी रेड़ी गंगाधर राब देश पांडे उपरोक्त में से कोई नहीं तो करनाटक केसरी की उपादी राइट आंसर जान लेते हैं 96 का राइट आंसर दोस्तों गंगाधर राब देश पांडे ब्रकुलिया पर राइट आंसर है 97 घटोतकच मंदिर एवं हिंडीवा मंदिर कहां पर इस्तितर उत्तरकांसी चंपावत टीरी दोस्तों यह ऐसा कुश्चन है ठीक है जो बच्चे जो इंपोटेंड मंदिर होते हैं उसको तो याद कर लेते हैं लेकिन जो इस प्रकार के मंदिर दोस्तों उनको छोड़ देत है कि नेक्ट संदोस्तों मुल्ला पेरियर बांद भारति किस राज्य मंश्तित मारा स्टोड़ि शाखेरल असम राइट आंसर जान लाते हैं दोस्तों ऑप्सिन नम्बर सी एक नेक्ट कुर 99 को सन्दोस्तों बद्री दत पांड़य नाम से जाना जाता है बद्री किसे जाना जाता है गड़केशरी लोक रतन कुमाव केशरी 99 और सी विरकुल इसका राइट आंसर है तो कुमाव केशरी के नाम से दोस्तों इनको जाना जाता है इस वीडियो का दोस्ता हमारा लास्ट प्रस्ट है ठीक है जो आपको बताने मिन में से कौन सा इस्थान रूद प्रयाग ज आइंगे और जल्दी ही दोस्तों जल्दी से आप इस वीडियो का अभी तक आपने लाइक नहीं के तो लाइक किरजिए और अपने दोस्तों में यार शेयर जरूर किजिएगा क्योंकि दोस्तों यार हम इतने मेहनत आपके लिए करते हैं और वह भी बिल्कुल आपको निश अगर अन्य किसी टोपिक पर या किसी भी जो आपके कन्फूजन है उत्राखंड की किसी भी परिक्साव को लेकर दोस्तों आप मुझसे कमेंट बोक्स में पोश्च रकते हैं तो चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे लगी होगी दोस्तों मिलत